हेलो फ्रेंड्स, अगर आपको trading में करियर बनाना है, अगर आप इस फील्ड में नए हो, अगर आपको सीखना है कि trading क्या होता है, अगर आपको trading में लॉस कम करना है या आपको प्रॉफिटेबल ट्रेडर बनना है, क्या ये फील्ड आपके लिए है कि नहीं है, ये सब कुछ अगर आप जानना चाहते हो तो ये वीडियो परफेक्ट आपके लिए है। अगर आप अगर आप जानना चाहते हो कि ट्रेडर बनने के लिए हमें कौन-कौन सा चीज़ का ज़रूरत होता है, हमें कितना पैसा का ज़रूरत होता है, हमें कौन सा स्किल चाहिए होता है, हमें कौन सा सिस्टम चाहिए होता है, सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में क्लियर करने वाला हूँ। अगर आप बिगिनर हो, अगर आप trading में करियर बनाना चाहते हो तो ये वीडियो परफेक्ट आपके लिए है। या फिर अगर आप trading कर रहे हो फिर भी अभी तक आप लॉस में हो, फिर भी ये वीडियो आपके लिए। तो मैं आपको बस इतना ही बोलूँगा कि वीडियो में लास्ट तक बने रहें ताकि मैं आपको सब कुछ क्लियर कर सकूँ और आप इस फील्ड में करियर बना सको। और जो अपना फैमिली का सिचुएशन है, अगर आप मिडिल क्लास पर्सन हो तो इस वीडियो बस आपके लिए है, क्योंकि अगर आप देख लिए इस वीडियो को तो अपना पूरा फैमिली को एक मिडिल क्लास से हायर मिडिल क्लास बना सकते हो, अपर क्लास बना सकते हो। ठीक है, तो I hope आप वीडियो में लास्ट तक बने रहें और सब कुछ हमारे साथ सीखते रहें ताकि आप अच्छे से नॉलेज लेके हमारे वीडियो से जाएँ और अपना लाइफ में इसे उतार सकें और अच्छे से अच्छे से इन फ्यूचर करियर बना सकें। तो चलिए आज बात करते हैं कि trading में आने से पहले हमें क्या-क्या चीज़ जानना ज़रूरी होता है। सबसे पहले बात आती है trading is a career option. तो क्या ये trading career option बन सकता है? क्या लोग trading को career option बना सकते हैं? तो इसका आंसर मैं दूंगा यस। यस, trading एक career option बन सकता है। लोग trading को एज अ career option बनाते हैं। हमारे सोसाइटी में बहुत लोग ऐसे हैं जो कि trading को career option नहीं मानते हैं, लेकिन आप अगर सर्च करोगे, अगर आपको अपने आसपास ना मिले तो आप यूट्यूब पे सर्च करोगे, इंस्टाग्राम पे सर्च करोगे, TWITTER पे सर्च करोगे, गूगल पे सर्च करोगे, आप कहीं भी सर्च कर लोगे, आपको इतने सारे सक्सेसफुल ट्रेडर मिलेंगे जिनका कोई अंत नहीं है। और वो अपने लेवल को कहाँ से कहाँ पुश किए वो देख के आपको बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलने वाला है कि वो पहले कितना कम अर्निंग करते थे या फिर कुछ अर्निंग भी नहीं था उनके घर में, और आज के दिन में वो पर डे 1 लाख, 10 लाख, 20 लाख रुपए पर डे बना रहे हैं। तो वो कैसे बना रहे हैं, क्यों बना रहे हैं, वो क्या-क्या चीज़ किए इस फील्ड में आने से पहले, वो सब कुछ मैं सिखाने वाला हूँ आपको। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहें और सब कुछ सीखते रहें। चलिए अब अगले देखते हैं, is trading as a legal profession. बहुत लोग का आज भी बोलना है कि trading एक जुआ है, trading को वो Business नहीं मानते। वो सोचते हैं कि trading एक ऐसा है कि लोग का किस्मत से काम चलता है, लोगों ने पैसा लगाया, किस्मत सही होगा तो प्रॉफिट, किस्मत खराब होगा तो लॉस, और हमें जुआ के जैसा ट्रेड किया जाता है कि लोग जुआड़ी होता है, जो मतलब कि जो trading में पैसा लगाता है वो जुआड़ी होता है, वो उसे सोसाइटी में अच्छा जगह नहीं दिया जाता। लेकिन अगर मैं आपको सही बताऊं तो क्या ये प्रोफेशन लीगल है कि नहीं है, तो आपको ये चीज़ पता होगा या नहीं पता होगा। अगर आप सैलरीड पर्सन हो, अगर आप जॉब भी करते हो, तो आपका सैलरी अगर मंथ का एंड में आएगा तो या तो आपका मंथ का एंड में टैक्स कटेगा या तो आपका साल में टैक्स कटेगा। लेकिन जब अगर आप ट्रेड करते हो तो जैसे ही आप जैसे ही आप फर्स्ट डे ट्रेड करते हो, आप अगर intraday trading करते हो तो आपने जैसे ही ट्रेड किया शाम तक, रात तक आपका जीएसटी वगैरह सब कुछ कट के ही आपके अकाउंट में पैसे आएंगे। तो ये समझ जाओ कि जिस भी Business में जीएसटी कट रहा है, जिस भी Business में गवर्नमेंट का इन्वॉल्वमेंट है, गवर्नमेंट आपसे पैसे ले रहे हैं, वो Business लीगल हो ही सकता है, ये आपको बहुत अच्छे से पता होगा। तो चलिए अब अगला देखते हैं कि अगला क्या है, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन फॉर trading.
तो बहुत लोगों का क्वेश्चन ये रहता है इस फील्ड में आने से पहले कि हमें कौन कौन सा चीज़ जानना चाहिए और कौन कितना हमें एजुकेशन लेना चाहिए ताकि मैं फील्ड में आकर बहुत अच्छा ट्रेडर बन सकूँ। जैसे होता है ना कि अगर आपको इंजीनियरिंग में एडमिशन लेना है तो आपको प्लस टू होना पड़ेगा, आपको जो भी चीज़ करना पड़ेगा उसमें कोई ना कोई प्लस टू होना पड़ेगा, डिप्लोमा करना है तो उसके लिए अलग, इंजीनियरिंग करना अलग, सीए करना अलग, एमबीबीएस करना अलग, सब कुछ के लिए अलग होता है। लेकिन मैं बता दूं कि इसके लिए ना आपको कोई डिग्री का ज़रूरत है ना कोई एजुकेशन का ज़रूरत है। लेकिन मैं आपको फिर भी सजेस्ट करूँगा कि मिनिमम एजुकेशन समझिए कि फोर फाइव क्लास तक होना ही चाहिए ताकि आप प्लस माइनस ये सब कुछ कुछ समझ सको, ठीक है। उससे ज़्यादा कुछ ज़रूरत नहीं है, यहाँ पे कुछ ज़रूरत नहीं है, एक बच्चा भी trading कर सकता है। अब चलिए अगले चार्ट पे चलते हैं। Is trading is a business. अब देखिए कि बहुत लोग का ऐसा मानना है कि trading Business है कि नहीं है। तो इसका सबसे पहले तो मैं आंसर दूँ कि yes, trading is a business, ठीक है। और वो Business कैसे है और Business में क्या क्या यूज़ होता है और हम लोग यहाँ पे क्या क्या यूज़ करते हैं, सब कुछ देखने वाले हैं। जैसे देखिए, आप कोई भी Business खोलोगे, या तो वो रेस्टोरेंट है या तो कुछ भी होगा, तो अगर आप खोलोगे तो उसके लिए आपको क्या चाहिए, इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए, ठीक है। अब इस स्लाइड पे हम लोग देखने वाले हैं is trading is a business, क्या trading एक Business है? तो मैं पहले बता दूं, yes, trading is a business even though there are no visual infrastructure required and one can start trading just with laptop and internet connection, trading is treated as a business, ठीक है। हमें क्या चाहिए, जैसे आप कोई रेस्टोरेंट अगर ओपन करने वाले हो, कुछ ओपन करने वाले हो, तो आपको क्या चाहिए, पहले आपको रेंट में वो प्लेस लेना पड़ेगा जहाँ पे आप कोई भी चीज़ ओपन करने वाले हो, उसका आपको इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना पड़ेगा, ठीक है, लाइटनिंग करना पड़ेगा, आपको सेफ लाना पड़ेगा, सब कुछ करना पड़ेगा आपको उसके लिए। लेकिन अगर आप trading करते हो तो आपको क्या चाहिए, लैपटॉप चाहिए और इंटरनेट कनेक्शन चाहिए, और साथ में आपको क्या चाहिए, सफिशिएंट कैपिटल, जिस कैपिटल को यूज़ करके आप trading कर सको, ठीक है। और दूसरे पॉइंट पे मैं अगर आता हूँ तो आपके पास एक बिजनेस माइंड होना चाहिए, ठीक है। अब बिजनेस माइंड का ये मतलब नहीं हुआ हो गया कि एक करोड़ कंपनी जो चला रहा है उसका बिजनेस माइंड वैसा आपको होना चाहिए, वैसा कुछ नहीं है। मतलब कि जो आप एक छोटा सा ठेला भी चला रहा, छोटा सा दुकान भी चला रहा, टपरी भी चला रहा, वो भी एक बिजनेस माइंडेड होता है। उसको भी पता है कि कैसे सेल करना है, कैसे परचेस करना है, कितना में बाई करके कितना में सेल करने से हमें प्रॉफिट होगा, ये सब चीज़ इंसान को पता ही होना चाहिए। तो थोड़ा सा बिजनेस माइंडेड थोड़ा इंक्लूडेड होता है इसमें, ठीक है। उसके बाद अगर मैं बात करूँ तो trading income is not linear just like business, there is lean and peak season, cash flow is irregular. मतलब कि जैसे अगर आप सैलरी पर्सन हो तो, या फिर अगर आप, या तो अगर आप जॉब करते हो आपको हर मंथ सैलरी मिलता है, तो जैसे मान लीजिए कि आपको पचास हज़ार सैलरी मिल रहा है हर मंथ, ठीक है, तो ये आपके साथ फिक्स है। लेकिन trading में क्या है, कभी आपको महीने में एक लाख भी मिल सकता है, कभी आपको महीने में दस हज़ार भी मिल सकता है। तो ये सब डिपेंड करता है कि आपने उस मंथ में trading किया तो कैसे है, अगर सिस्टम फॉलो किया तब लॉस हुआ, या फिर आपका बहुत ज़्यादा एसएल हिट हुआ है, या तो आपने ओवर ट्रेड कर दिया है। बहुत सारे रीज़न होते हैं जिस रीज़न से आपको पता हो जाएगा।
कि ये यहाँ पे जो इनकम होते हैं वो इरेगुलर होते हैं, रेगुलर नहीं होते हैं। तो चलिए अब अगले स्लाइड पे चलते हैं और देखते हैं। अब सेम चीज़ जो वहाँ मैं बात किया, सेम चीज़ यहाँ पे बात करता हूँ, जॉब वी एस ट्रेडर सैलरी, ठीक है। दोनों का सैलरी की अगर बात करूँ, trading में कोई रेगुलर स्ट्रीम नहीं है जहाँ से आप अर्निंग कर सकते हो, ठीक है। रोलर कोस्टर के जैसे होते हैं कि कभी आपके मंथ बहुत ऊपर होंगे, कभी थोड़ा नीचे होंगे, कभी बहुत ज़्यादा नीचे होंगे, तो ये सब सब कुछ आपको मैनेज करके चलना पड़ेगा, ठीक है। अगर आप सर्वाइव कर लोगे तभी यह फील्ड आपके लिए है, अगर आपका साइकोलॉजी ख़राब नहीं होगा तभी ये फील्ड आपके लिए। अगर मैं दूसरे पॉइंट का बात करूँ तो इसका इसमें अगर मैं दूसरे पॉइंट का बात करूँ तो इसमें क्या है फ्रेंड्स कि अगर आप एक सैलरीड पर्सन के जैसा माइंडसेट रखते हो कि ठीक है कि नहीं अगर मेरा इस मंथ में दस हज़ार नहीं आया तो मेरे को बहुत प्रॉब्लम होने वाला है कि मैं मेरा खर्चा नहीं चल पाएगा, मेरा पॉकेट मनी क्या होगा, घर कैसे चलेगा, मैं रेंट कहाँ से दूंगा, तो trading आपके लिए नहीं है, ठीक है। क्यों नहीं है? क्योंकि यहाँ पे रेगुलर नहीं है, आप फिक्स नहीं है कि आपका दस हज़ार आ ही जाएगा, या फिर मैं दस हज़ार बोल रहा हूँ इसकी जगह अगर आप एक लाख ले लोगे तो क्या पता एक लाख आए ना आए, तो इसलिए ये रेगुलर सोर्स ऑफ इनकम नहीं है, इसमें ऊपर नीचे होते रहता है, ठीक है। इसलिए आपको ये सब चीज़ सोच के ही इस फील्ड में आना चाहिए अगर आप अगर आप इस फील्ड में करियर बनाना चाहते हो। Just give it a try, ठीक है। बस trading में करियर बनाने के लिए बस आपको इतना ही लाइन का ज़रूरत है और आपको इसके बाद का कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। उसके बाद का मैं पढ़ के आपको बता देता हूँ क्या है। No one is born with prior knowledge of what he is gonna do in future. Doctor, engineer, seer, lawyer, etc. were not born with a sticker on their forehead setting their career choice. मतलब जो भी पैदा होता है उसके सर पे लिखा नहीं रहता है कि ये डॉक्टर बनेगा, इंजीनियर बनेगा, सीए बनेगा, लॉयर बनेगा, क्या बनेगा, उसका लिखा नहीं रहता। हमें बस क्या करना होता है, जस्ट गिव अ ट्राई। हमें बस ट्राई करके देखना पड़ता है कि क्या हम इस फील्ड में सक्सेसफुल हो सकते हैं कि नहीं हो सकते। और जो लोग ट्राई ही नहीं करेंगे उनके लिए तो कोई फील्ड नहीं है। इसलिए अगर आप इस फील्ड में आ गए हो, अगर आप अगर आप मेरा वीडियो देख रहे हो अब तक, तो आपके लिए फील्ड है और हंड्रेड परसेंट है, बस आपको एक ट्राई करना है। अब आते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे जहाँ पे है passion for trading. Don't get influence by watching reel और Instagram about a trader who trade on hill top और ओवर अ पुल और बाई प्राइवेट जेट और throw party in a yacht etc. मतलब क्या हुआ कि जैसे आपने बहुत सारा रील देखा होगा जहाँ से आप इन्फ्लुएंस हो गए, सोचे मैं भी ट्रेडर बन जाऊँ। आपने इंस्टाग्राम पे रील्स देखा होगा, यूट्यूब पे शॉर्ट्स देखा होगा, यूट्यूब पे वीडियो देखे होंगे, TELEGRAM TWITTER पे बहुत सारे प्रॉफिट लॉस देखे होंगे, बहुत लोगों को देखा होगा कि प्राइवेट जेट में वो trading कर रहे हैं या फिर प्राइवेट जेट खरीद चुके हैं, हिल टॉप पे जाके trading कर रहे हैं, कहीं भी अपना समर वेकेशन मना रहे हैं, विंटर वेकेशन मना रहे हैं, मतलब चौबीस घंटा तीन सौ पैंसठ दिन वो फ्री हैं, कहीं से भी वो trading कर सकते हैं, गोवा के बीच पे बैठ कर वो trading कर रहे हैं। तो आपको लगे ये बहुत आसान है, हमें ये कर लेना चाहिए। देखिए आसान सब कुछ है और एक तरह से देखोगे तो आसान कुछ भी नहीं है। तो सबके लिए क्या चाहिए, वन ट्राई, कि जब तक आप ट्राई नहीं करोगे आप जज नहीं कर सकते हो कि वो फील्ड आसान है या फिर नहीं है, ठीक है। तो वो लोग क्या करते हैं, remember they are selling the dream. वो क्या करते हैं, ड्रीम बेच रहे हैं क्योंकि उन्हें पता है know why you want to become trader. चलिए अब नेक्स्ट स्लाइड देखते हैं। गेट रिच क्विक। बहुत लोगों का माइंडसेट ये होता है ना कि जॉब करूंगा तो एक साल में तीन से चार लाख कमाऊंगा, trading करूँगा तो एक दिन में मैं तीन से चार लाख कमा लूँगा, तो मेरे लिए सबसे अच्छा क्या है, तीस दिन का मेहनत मैं एक दिन में कर लूँगा तो उनतीस दिन मैं फ्री रहूँगा। इससे अच्छा है कि मैं trading कर लेता हूँ, जॉब छोड़ देता हूँ। ये सबसे गंदी माइंडसेट है यहाँ पे। और लोग क्या करते हैं कि ज़्यादा लालच के चलते ही इस फील्ड में आते हैं और इतने बड़े लॉस करके बैठ जाते हैं कि कभी लाइफ में रिकवर ही नहीं कर पाते हैं। ठीक है, इसलिए मैं बता रहा हूँ कि जब तक आप सिस्टम और डिसिप्लिन से कुछ फॉलो नहीं करोगे तब तक आप प्रॉफिटेबल कभी नहीं होने वाले हो। ठीक है, trading is not get rich quick business. Choose to become trader, choose to become trader only if you are passionate about it and willing to follow process and with discipline. जब तक आप ये चीज़ नहीं करोगे, कोई भी चीज़ को अगर डिसिप्लिन से अगर आप प्रोसेस को फॉलो नहीं करोगे, तब तक समझ जाइए कुछ फ़ायदा नहीं होने वाला, आपका कुछ बेनिफिट नहीं होने वाला इस फील्ड में। ठीक है, सबसे बड़ी बात और सबसे इंपॉर्टेंट बात पूरे स्लाइड में यही है। अगर आप ये समझ गए तो फिर समझो आप ट्रेडर बनने का कगार पे हो। Never trade on borrow fund. आप किसी से पैसे उधार लेकर कभी ट्रेड मत करना। इसका मैं लॉजिक पहले आपको बता देता हूँ। आपने किसी से पचास हज़ार रुपये उधार लिया, ठीक है, आपने कल सौदा मारने गया, कल आपने ट्रेड लेने गया, आपने जैसे ही ट्रेड मारा तो क्या हुआ कि मार्केट यहाँ से थोड़ा ऊपर गया, आपने पाँच हज़ार का प्रॉफिट किया, ठीक है, आपने एसएल नहीं लगाया। क्यों नहीं लगाया? क्योंकि अगर मैं एसएल लगा दूंगा तो अगर हिट हो जाएगा तो क्या पता पाँच हज़ार लॉस हो जाए, तो अब मेरे पास पैंतालीस हज़ार बचेगा। आपने एसएल नहीं लगाया, ये मार्केट फिर थोड़ा ऊपर गया, छः साढ़े छः हज़ार तक गया, फिर वहाँ से मार्केट में कुछ ऐसा हुआ कि मार्केट पूरा नीचे गिर गया, ठीक है। और जब मार्केट नीचे गिरा तो क्या हुआ आपके साथ, आप सोचे कि अरे मैं सोचा था कि आज पाँच हज़ार बना के निकल जाऊँगा, लेकिन मैं अभी दो हज़ार रुपया लॉस में हूँ, ठीक है, दो हज़ार रुपया लॉस में हूँ। तो आपका माइंडसेट क्या बोलेगा कि जो दो हज़ार रुपया है उसे मैं प्रॉफिट कर लूँ, ब्रेक इवन पे निकल जाऊँगा, मतलब जीरो प्रॉफिट जीरो लॉस में निकल जाऊँगा। लेकिन आपको ये नहीं पता है कि आपका दो हज़ार रुपया जा चुका है, ठीक है। अब इस दो हज़ार को लाने के लिए अगर आप सोचोगे कि फिर से मैं प्रॉफिटेबल बन जाऊं, तो ये दो हज़ार मान लीजिए कि आप सोचे कि मैं एक हज़ार प्रॉफिटेबल बन जाऊं, फिर मैं आज बंद कर दूंगा, तो ये दो हज़ार कम करने के लिए आपको कितना कमाना पड़ेगा, दो हज़ार। तो आप कितना में आए, ज़ीरो पे। फिर आपको कितना अर्न करना पड़ेगा, एक हज़ार। तो आप कितना पे आए, एक हज़ार पे, ठीक है। अब क्या हुआ, इतना तो हो गया, उसके बाद क्या हुआ कि आपने ट्रेड कितना लिया। अगर मान लो कि इत-, इतना ही करने के लिए आपने मान लीजिए कि बीस ट्रेड ले लिया, ठीक है, बीस ट्रेड ले लिया, तो ट्वेंटी इंटू फिफ्टी कर दो, जो अप्रोक्स पैसा जीएसटी ब्रोकरेज वगैरह कटता है, ठीक है, तो एक हज़ार रुपये यहीं चला गया। आपने कमाया क्या, आप तो एक हज़ार कमा के भी ब्रेक इवन पे ही आ गए। इसलिए सब कुछ आपको मैनेज करके चलना पड़ेगा और जब तक आप डिसिप्लिन में नहीं रहोगे कुछ नहीं हो पाएगा। और बोरो का जो पैसा रहता है, जब भी आप किसी से कर्ज लेकर trading करते हो तो आपके ऊपर प्रेशर रहता है कि मुझे उसको पचास हज़ार रुपये देना है, मुझे एक, एक लाख दो लाख रुपया किसी को देना है। और इस रीज़न से क्या करते हो कि आप सोचते हो कि आपका कभी लॉस ना हो, तो इसलिए आप कभी एसएल लेना नहीं चाहते हो। और जब आप एसएल लेना नहीं चाहोगे तो आपको बहुत बड़ा लॉस हो सकता है, क्योंकि अगर आप मान लीजिए कि एक हज़ार का एसएल अगर लेके चलते कि एक हज़ार का लॉस मुझे आज होगा तो मैं निकल जाऊँगा, तो क्या होता आपके पास फोर्टी नाइन थाउजेंड रिमेनिंग रहता, जिससे आप मे भी कल ट्रेड कर सकते थे। लेकिन क्या हुआ कि आप एसएल नहीं लगाया, उसकी वजह से क्या हुआ, मार्केट नीचे गिरा और आपका बीस हज़ार का लॉस चल गया। अब क्या हुआ कि जहां आपका फोर्टी नाइन रहना चाहिए वहां पे आपका थर्टी के बचा है बस, ठीक है। तो आपके पास जब पैसा कम बचा तो आप क्वांटिटी कम लोगे, क्वांटिटी कम लोगे तो आप प्रॉफिट कम करोगे, प्रॉफिट कम करोगे आपके ऊपर लोड रहेगा, आप फिर से लॉस करोगे। तो यही है कि work for few years to generate a capital. आप कोई भी काम कर लो कुछ साल कैपिटल जनरेट करने के लिए, या फिर अगर आप स्टूडेंट हो, स्टूडेंट क्योंकि बहुत इस फील्ड में उतर रहे हैं आजकल, इसलिए मैं बता रहा हूँ, if you are a student convince your parent to lend them a small amount. अपना पेरेंट को बोलो कि आपको एक छोटा सा अमाउंट दे। छोटा अमाउंट मैं क्यों बोल रहा हूँ कि ऐसा अमाउंट नहीं होना चाहिए जिस पे आपका पूरा फैमिली निर्भर हो और अगर वो पैसा लॉस हो गया तो आपका फैमिली का लाइफ स्टाइल चेंज हो जाए, ठीक है। ये चीज़ आपको समझना चाहिए। जैसे मान लीजिए कि आपका फादर का इनकम है फिफ्टी के, ठीक है, फिफ्टी के, और आपका फादर का सेविंग नहीं हो पा रहा क्योंकि आप लोग दो तीन भाई बहन हो, आपका फादर का सेविंग नहीं हो पा रहा। और इसके बाद क्या हुआ कि उनका मंथ में मान लीजिए कि ट्वेंटी के रिमेनिंग बचता है, ठीक है, और आपने क्या डिमांड किया कि मुझे वन लाख चाहिए। उन्होंने क्या किया कि आपको दे दिया एक लाख रुपया। आपको जब एक लाख रुपया दे दिया और आपने क्या बोला कि ये तो अगले महीने एक लाख से दो लाख हो जाएगा, क्योंकि आपने इन्फ्लुएंसर के बहुत सारे ट्रेडर का देख लिया कि वो लोग इतना इतना प्रॉफिट कर रहे हैं एक दिन में, तो आप सोचे कि एक लाख से दो लाख तो मैं बना लूँगा, मैं अपने पापा को भी दे दूंगा और ऊपर से मैं प्रॉफिटेबल भी बन जाऊंगा। लेकिन होगा क्या कि एक लाख तो आपका गया ही, ठीक है, तो आपका पापा का जो अगले महीने मंथ सैलरी आएगा फिफ्टी के, वो तो चला गया जिससे आपके पापा लिए होंगे। आपका घर अब कैसे चलेगा, और आप अभी भी डेढ़ लाख रुपए कर्जे में हो, अब वो पैसा कहाँ से आएगा। चलिए अब अगला देखते हैं, सेफ्टी। सेफ्टी पे क्या है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। देखिए ये चीज़ उनके लिए है जिनके भरोसे फैमिली चल रहे हैं, कि मतलब कि अगर आप सैलरीड पर्सन हो, आप तीन, आप तीन चार लोगों, आप पे तीन, आपके ऊपर तीन से चार लोग निर्भर है घर के, ठीक है, आपके सैलरी आ रहे हैं तो उनका घर चल रहा है, उनका पेट चल रहा है, उनका एजुकेशन हो रहा है, सब कुछ हो रहा है। तो आपको ये देखना होगा कि have enough cash your bank to sustain your life style for at least twelve to eighteen month, ठीक है। क्या आपके अकाउंट में इतना पैसा है कि आप अगर लॉस में भी रहोगे तो बारह से अट्ठारह महीने आपका कोई दिक्कत नहीं होने वाला है फैमिली चलाने में।
This will give you more option when something goes wrong. मतलब कि अगर आप इस फील्ड में लॉस कर गए पूरे पैसे, ठीक है, मान लीजिए कि आपने, अगर मान लीजिए कि आप पाँच लाख रुपया लेके इस फील्ड में उतरे हो trading करने के लिए, ठीक है, और आपने देखा कि आपके अकाउंट में पंद्रह लाख रुपए और रिमेनिंग बचा हुआ है, तो आपने सोचा कि हाँ ये तो मेरे पास है, इससे मैं एक साल डेढ़ साल चला सकता हूँ अपना फैमिली। तो आप क्या कीजिए कि आप इस फैमिली, इस पैसे, तब आपको क्या करना चाहिए फ्रेंड, आपको इस पैसे पे रिस्क लेना चाहिए, ठीक है। इस पैसे पे रिस्क लोगे, अगर ये पैसा डूब भी गया तो आपको इफेक्ट नहीं होगा, आप इस पैसे से फिर दूसरा बिजनेस या फिर दूसरा चीज़ स्टार्ट कर सकते हो अगर आप करना चाहो तो, ठीक है। Have a separate emergency fund for your family member illness, ठीक है, आपके पास इमरजेंसी फंड होना चाहिए। ऐसा नहीं कि सारे सारे फंड को आपने मार्केट में उतार दिया, आपका लॉस हो गया और कभी भी कुछ इमरजेंसी हो और वो कुछ ज़्यादा लेवल क्रॉस कर जाए, इसलिए आपको ये सब चीज़ ध्यान रखना पड़ेगा। चलिए फ्रेंड्स अब नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं, जो कि है गिव योर सेल्फ टाइम। आप अगर इस फील्ड में आओ ना तो आपको टाइम देना पड़ेगा, क्योंकि आपको तो ये पता होगा कि आपको अगर इंजीनियर बनना है, आपको इंजीनियरिंग करना है तो आपको चार साल बीटेक करना पड़ेगा, ठीक है। आपको सीए बनना है तो कितना साल पढ़ाई करना पड़ेगा, आपको अगर आईएएस बनना है तो आपको कितना साल पढ़ाई करना पड़ेगा, आपको अगर एक डिप्लोमा करना है तो आपको कितना साल पढ़ाई करना पड़ेगा, आपको कुछ भी करना, पीएचडी करना हो, एमटेक करना हो, एमबीए करना हो, कुछ भी करना हो तो आपको पता है कि उसमें टाइम लगता है। तो इस फील्ड में भी टाइम लगता है। लोग क्या सोचते हैं ना कि यहाँ पे कुछ शॉर्टकट है, ठीक है, जो अगर कुछ लाइफ में नहीं कर पाए उन्हें क्या लगता है कि अगर मैं लाइफ में कुछ नहीं कर पाया तो मेरे लिए ये फील्ड सबसे बेस्ट, मैं जाऊँगा एक से दो महीने में ट्रेडर बन जाऊँगा। ऐसा कभी नहीं होगा। ये ज़रूर होगा कि आप एक डिसिप्लिन फॉलो करोगे। आप अगर डिसिप्लिन फॉलो करोगे तो जहाँ आपको दो से तीन साल लगने वाला था वहीं आप स्टार्ट कर सकते हो अपना करियर छः मंथ से। और वो आप डिसिप्लिन फॉलो कैसे कर सकते हो उसके लिए आपको जानना पड़ेगा कि डिसिप्लिन होता क्या है, वो उसे फॉलो कैसे किया जाता है। तो अगर आपको ज़्यादा जानना है तो हमारे TELEGRAM के साथ जुड़ सकते हैं, क्योंकि आप हमारे TELEGRAM कम्युनिटी में अगर जुड़ोगे तो मैं कुछ दिन के बाद लाइव क्लास करने वाला हूँ फ्री में, ताकि मैं आप लोगों को डिसिप्लिन सिखा सकूँ, सब कुछ सिखा सकूँ और वहाँ से आप रेगुलर इनकम कर सको। मैं बताऊँगा भी कहाँ पे बाई करना, कहाँ पे सेल करना, ठीक है। तो वो सब आप पे डिपेंड करेगा कि आप ट्रेड लो या ना लो, लेकिन मैं आपको डिसिप्लिन सिखा दूंगा ताकि आप एक ट्रेडर बन सको। चलिए अब नेक्स्ट स्लाइड पे देखते हैं, सेट योरसेल्फ फॉर फेल्योर। इसका मतलब क्या हुआ, fail quickly which help you to learn faster from your mistake and rectify them. अगर आप जल्दी फेल हो गए लाइफ में तो जल्दी आप सक्सेसफुल बनने का आपका चांस। अगर मान लीजिए कि मैं एग्जांपल देता हूँ कि आप अगर दस हज़ार रुपये लेके मार्केट में आए और आपका लॉस हो गया, ठीक है, अगर आप दस हज़ार रुपये लेके, लेके मार्केट में आते हैं और आपका लॉस हो जाता है और आप इससे सीख लेते हो, आप इससे लर्निंग कर लेते हो, तब आपके लिए बहुत अच्छा होगा कि क्योंकि अगर कल हो कि आपके पास अगर दस लाख हो और अगर वो लॉस हो के अगर आप लर्निंग ले रहे हो तो उससे अच्छा है कि आप दस हज़ार लगा के उससे लर्निंग ले लो। तो ये चीज़ आपको समझ में आ रहा हो कि जितना जल्दी आप जितना कम कैपिटल में फेल होकर सीखोगे उतना बेटर आपके लिए।
अब लास्ट स्लाइड है कंक्लूजन। कंक्लूजन पे ये उतरते हैं हम लोग और कंक्लूजन पे ये देखते हैं कि don't doubt yourself, have faith, remember you can not fail if you commit to something. अगर आप कोई भी चीज़ के लिए कमिट कर देते हो ना तो आप कभी फेल नहीं होते हो। बस आपके ऊपर है कि आपको उसमें छोड़ना नहीं है और आपको डाउट नहीं करना है अपने ऊपर, ठीक है। So before coming to the conclusion and discarding the idea, give it a chance. एक चांस तो देकर देखो यार, होगा नहीं होगा वो भगवान के हाथ में, हमारे हाथ में कुछ नहीं होता, बस हमें ट्राई करना होता है। Try up to your full capacity with hundred percent commitment and dedication and you will never know, maybe maybe trading was in your blood. कोई भी फील्ड से हमें तभी नहीं हटना चाहिए। आप अपना हंड्रेड परसेंट दे कर देखो, अगर आप नहीं होगा तो आप दूसरा फील्ड चूज़ कर सकते हो, लेकिन आप पहले हार मत मानो। आप लर्निंग करो, आप बहुत कुछ सीखो, हमारे साथ बनो, ताकि मैं आपका हैंड होल्डिंग करके आपको बहुत कुछ सिखा सकूं। इसलिए मैं बोल रहा हूँ TELEGRAM से जुड़ जाएं ताकि मैं आपको बहुत कुछ सिखा सकूं। चलिए, अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, कमेंट सेक्शन में हमें बताएं आपको कौन सा पार्ट अच्छा लगा और आप, आपको कौन सा चीज़ पे वीडियो चाहिए वो भी आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल नोटिफिकेशन को दबा दें ताकि आपके पास मैं जो भी वीडियो बनाऊँ आपके पास पहुँच सके। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.